Hello students, I hope आपका कोर्स फिनिश हो चुका होगा। आज हम आपको क्लास ट्वेल्थ के प्रोजेक्ट के बारे में बताने जा रहे हैं। As you all know that out of 120 marks are kept for project work. So these 20 marks are further divided. अब ये जो 20 मार्क्स आपके प्रोजेक्ट के लिए रखे गए हैं उनको कैसे बांटा गया है इसके बारे में हम आपको बताएंगे। As you can see here also, 2 marks are kept for project synopsis. दो नंबर में आपको अपनी प्रोजेक्ट के सिनॉप्सिस लिखनी होगी और सिनॉप्सिस का मतलब क्या है, आपको जस्ट यानी कि शॉर्ट में अपने प्रोजेक्ट के बारे में देना होगा। थ्री मार्क्स आपके कंटेंट के से रिलेटेड जो पिक्चर्स होंगे यानी कि डेटा होंगे, एनालिसिस होगा या मैप वर्क होगा, उसके लिए होता है। देन फाइव मार्क्स आपके कंटेंट प्रेजेंटेशन के होते हैं, फाइव मार्क्स आपके इंटरप्रिटेशन के होते हैं, व्याख्या करते हैं जो भी आप जैसा भी। One mark is there for bibliography. Bibliography का मतलब है स्रोत, जहां से आपने इसको बनाने के लिए अपनी सामग्री इकट्ठा की है, उसके लिए आपको वन मार्क मिलते हैं। किताब भी हो सकती है, किताबों के नाम भी हो सकते हैं और वो किसी साइट के नाम भी उसमें आ सकते हैं। फिर फोर मार्क्स आपके वाइवा के होते हैं और ये वाइवा आपको जो चार नंबर मिलने हैं एग्जामिनेशन के दिन, प्रैक्टिकल के दिन जो एग्जामिनर बाहर से आता है वो आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपको ये मार्क्स अवार्ड करेगा। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो ट्वेंटी मार्क्स मिल रहे हैं इसको हमें कहाँ पे कैसे इसको यूज करना है, किस टॉपिक पे आपको बनाना है। तो topic you can choose any topic from your syllabus. Class twelfth के CBSE के सिलेबस से कोई भी टॉपिक आप चूज कर सकते हो, उस पर अपना प्रोजेक्ट वर्क बना सकते हो। Today I am going to show you one project also. ये प्रोजेक्ट आपका जो आपका पहला चैप्टर है उसके ऊपर है, ये भी एक स्टूडेंट का ही प्रोजेक्ट है। तो फर्स्ट चैप्टर आपको मालूम है ईंट मनके और अस्थियां, ये आपका है जिसमें मेनली आपका सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में दिया है। आपको मैं एक प्रोजेक्ट दिखा भी रही हूँ। तो आप अपने प्रोजेक्ट में सबसे पहले इंडेक्स जरूर लिखेंगे, विषय सूची कि आपने क्या-क्या इसमें इंक्लूड किया है। देन आपका एक्नॉलेजमेंट या आभार। आभार का मतलब होता है आपको किन लोगों ने इस प्रोजेक्ट को बनाने में हेल्प की है। You are suppose to say thanks to all the people those who help you in making of this project. आप देख सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का जो प्रोजेक्ट बनाया इस बच्चे ने, इसमें इसने पहले तो इसका इंट्रोडक्शन दिया है और अगर इसमें आपको इससे रिलेटेड पिक्चर्स मिलती हैं तो उन्हें जरूर लगाएं क्योंकि आपका प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है। फाइव मार्क्स इसके हैं। आप प्रोजेक्ट के कंटेंट का अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इससे आपको प्रोजेक्ट बनाने में भी हेल्प मिल जाएगी। इसमें आप देखेंगे पूरी कोशिश की है बच्चे ने कि जितने भी आपकी जो साइट्स हैं और जो कुछ भी इससे रिलेटेड आपका है सब कुछ इसमें बनावली, चन्हूदड़ो, लोथल, कालीबंगा, ये सारे साइट्स के नाम भी दिए हुए हैं।
ओके, फिर आप अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है then you can draw the pictures also. अगर आप नहीं बना पाते हैं, आप देख सकते हैं मातृ देवी की एक इसने बनाई है। और अगर आपकी ड्राइंग अच्छी नहीं है बहुत, तो आप इंटरनेट से बहुत अच्छे अच्छे पिक्चर्स आपको मिल जाएँगे, आप उनकी कॉपी करके लगा सकते हैं। अगर इन, जिनकी अच्छी है बेहतर है, मैं तो कहूँगी कि बना करके ही लगाएँ वो। और कुछ पिक्चर्स आप बना के लगा दें, कुछ पिक्चर्स को आप नेट से निकाल के लगा सकते हैं। टॉपिक में सब कुछ कवर होना ज़रूरी है। जो कुछ भी आपका है एनसीईआरटी की किताब में वो सब कुछ ही कवर होना चाहिए। यहाँ आप देखेंगे इसने सील की जो फोटो बनाई है बहुत ही सुंदर इस बच्चे ने बनाया है। इसको अगर आप बना सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप इसको इसका प्रिंट आउट लेके लगाएँ। और सील के ऊपर आप देख सकते हैं कुछ स्क्रिप्ट भी लिखी हुई है जिसे कि आज तक पढ़ा ही नहीं जा सका है। फिर किस तरीके से इनके सोशल डिफरेंसेस के बारे में भी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट आप शवाधान के तरीके जो थे इसके बारे में भी बच्चे ने लिखा है। ये बहुत सारे बर्तन मिले हैं, तांबे के भी बर्तन हैं, मिट्टी के भी बर्तन मिले हैं हमें, फ्यांस का एक पात्र बना है मिला है। तो ये सब चीजें इस बच्चे ने भी बना करके लगाई। आप भी अगर चाहें तो इसको इसका ड्राइंग बना के लगा सकते हो। प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है। अगर आपकी फाइल में आपने कंटेंट तो बहुत अच्छा लिखा लेकिन उसको अच्छे से प्रेजेंट नहीं किया, बहुत सारा आपने बड़ी मोटी फिफ्टी पेजेस की फाइल बना दी, but if it is not beautifully presented तो आपको उतने मार्क्स नहीं मिलेंगे। मिट्टी से बने हुए बर्तन मिले हैं, बहुत काफी संख्या में मिले हैं। ये भी ड्राइंग बहुत अच्छा बनाया इस बच्चे ने लगाया है। फिर चन्हूदड़ो साइट के बारे में आप जानते ही हैं, बीड मेकिंग फैक्ट्री यहाँ पे थी, मनके बनाने के कारखाने थे। आपको कंटेंट भी एकदम क्लियरली दिखाई पड़ रहा है, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये आभूषण भी मिले हैं हमें क्योंकि बीड मेकिंग फैक्ट्री के पास का ही है सब कुछ, तो वहां पे बीड्स, बीड्स का मतलब ही होता है मोटे जो मनके होते हैं मोतियां। So you can see here, ये विशाल स्नानागार का फोटो है। तो इस बच्चे ने भी यही किया है, कुछ फोटोज तो उसने ड्रॉ करने की कोशिश की है और कुछ को उसने प्रिंट आउट लेकर के लगाया है। You can also do the same thing, but if you have got good drawing then you can draw all the pictures. See these are also beautifully drawn, ये भी बहुत अच्छी बनाई गई हैं। मुहरों के बारे में और लिपि के बारे में भी जानकारी, लिपि जो कि हम अभी भी जानते हैं कि इसको अभी तक कोई पढ़ नहीं पाया, जिसकी वजह से अभी भी बहुत सी चीजें हैं जिन्हें को लेकर के हम अंधेरे में ही हैं।
मैं आपको एक एक पेज दिखा रही हूँ इसलिए क्योंकि आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। बाट बनाए जाते थे, चट नामक पत्थर से बनाए जाते थे। इनकी सामाजिक स्थिति कैसी थी, शासक के बारे में भी आपने देखा आपकी किताब में एक पुरोहित राजा बना, ये भी बहुत सुंदर बनाया बच्चे ने। पुरोहित राजा जो था, पुरोहित था कि राजा था, इसके बारे में भी डाउट था, तो ये भी इसने लगाया है। लास्ट में आपका सभ्यता का अंत, आपको मालूम है various historians have given various views also, अलग अलग सबके अपने अपने व्यूज हैं, किसी का कुछ कहना था, किसी का कुछ कहना था। जब आप प्रोजेक्ट बनाते हैं उसमें खाली यही नहीं पर्पस है कि आपने प्रोजेक्ट बना दिया, उसमें आपका पूरा चैप्टर प्रिपेयर हो जाता है अच्छी तरीके से, क्योंकि जब आप लिखते हो तो एक एक चीज आपको ध्यान रखनी पड़ती है और आपको वाइवा के लिए भी एटलीस्ट जितना आपकी फाइल में है एक एक शब्द आपको क्लियर होना चाहिए, because examiner can ask question from anywhere. So be careful. जब आप लिखते हो तो आपको पता होना चाहिए। अब आपसे पूछ लिया गया, आप बताएँ तांबा कहाँ से प्राप्त किया जाता था या सोना कहाँ से प्राप्त किया जाता है, आपने फाइल में तो मेंशन किया है, लेकिन जो मेंशन कर रहे हैं वो आपको याद भी होना चाहिए। लास्ट में कंक्लूजन जरूर रहेगा, निष्कर्ष जरूर रहता है आपका। जैसे शुरू में आपने इंट्रोडक्शन दिया है वैसे कंक्लूजन भी रहेगा कि क्या कंक्लूड करा आपने इसको। और आपको हमने पता था वन मार्क आपके बिब्लियोग्राफी के हैं, तो बिब्लियोग्राफी में आप देख सकते हैं बच्चे ने कुछ किताबों के नाम दिए हैं और कुछ उसने साइट्स के नाम भी मेंशन कर दिए हैं, जिससे कि आपको आसानी हो जाए। अगर आप खोजना चाहते हैं तो आपको इन साइट्स से भी मिल जाएगा, आराम से मटेरियल अवेलेबल है। तो this was all about the first theme of class twelfth. Okay, next video में मैं आपको विजयनगर एम्पायर के बारे में एक वीडियो अपलोड करूंगी, क्योंकि ज्यादातर बच्चे आपके टॉपिक्स तो बहुत दिए हैं, पर बच्चे विजयनगर एम्पायर या रिवोल्ट ऑफ 1857 या फ्रीडम मूवमेंट इन पे ही बनाना ज्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि इस पे आपका मटेरियल बहुत अवेलेबल है। दूसरी चीज इसका वाइवा भी अच्छा हो जाता है क्योंकि इसमें क्वेश्चंस बहुत बन जाते हैं। तो I hope this is going to help you. Just after two three days you will be getting two more videos. Thank you.